देखो ये पहला क्वेश्चन दिया है, आपको ये बताया था अगर ऐसा केस आपको दिखता है कॉस, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, अगर ये केस आपको दिखता है कॉस अल्फा साइन अल्फा और आपका cos alpha plus sine alpha, ठीक है, तो आप करेंगे टेन फोर्टी फाइव माइनस एट, तो ये फॉर्मूला होता है इसका टेन फोर्टी फाइव माइनस अल्फा, ठीक है, तो यहाँ पे आप फोर्टी फाइव माइनस एट करेंगे तो ये हो जाएगा टेन थर्टी सेवन, जो आपका सी ऑप्शन होगा। अगला देखें tan inverse A upon B, ये दे रखा है, तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला है आपका जो आपको याद करके जाना है, A upon B minus X, ये याद कर लें, बहुत ज़्यादा आता है पेपर में। अगला देखें वन थ्री फाइव सेवन के आपको प्रॉपर सबसेट पूछे हैं, तो किन लो वन टू थ्री फोर हैं, तो टू की पावर फोर माइनस वन और ये हो गया सोलह, सोलह वन और ये हो गया पंद्रह, तो आपका ए ऑप्शन सही है। अगला देखें थ्री माइनस फोर आई, कल ही आपको बताया था थ्री माइनस फोर आई, आप क्या करें इसका स्क्वायर करके रूट निकाल लें, तो ये हो जाएगा आपका रूट के अंदर, रूट के अंदर five plus three divided by two minus I, ये हो जाएगा five minus three divided by two, ठीक है, फाइव और थ्री एट होता है, टू से डिवाइड करेंगे फोर होगा, तो ये टू आ जाएगा और वो आपका वन बचेगा आई, तो ये हो गया प्लस माइनस, सी ऑप्शन सही है। अगला देखें चौदह अठारह के बीच का समांतर माध्य अर्थमेटिक मीन पूछा है, तो A M is equal to, A M is equal to fourteen plus eighteen upon two, तो ये हो जाएगा आपका एट और फोर ट्वेल्व और ये आपका थर्टी टू हो जाएगा डिवाइडेड बाई, और ये हो गया सिक्सटीन, जो आपका ए ऑप्शन सही है। अगला देखें जब ऐसे केस आते हैं एक्स प्लस फोर और x minus four plus x minus four upon x plus four solve करेंगे तो इसको लिखेंगे three plus one by three, इतना लिखेंगे, ठीक है। तो आप क्या करेंगे एक्स प्लस फोर और x minus four is equal to three, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका एक्स प्लस फोर और थ्री एक्स माइनस ट्वेल्व, ये इधर माइनस का टू एक्स, ये माइनस का सिक्सटीन, तो एक्स इज इक्वल टू हो गया एट, प्लस माइनस एट आपको लिखना है, सी ऑप्शन सही है। अगला देखें एक बहुभुज में चौवन विकर्ण है, तो n n minus three upon two is equal to fifty four, ठीक है, एन की पावर टू थ्री एन, ये हो गया वन जीरो एट, और इसके आप फैक्टर करेंगे अब वन जीरो एट के, तो आप करेंगे एन की पावर टू और ये हो जाएगा आपका ट्वेल्व एन और आपका nine n minus one zero eight is equal to zero, तो एन की वैल्यू आपकी ट्वेल्व होगी, ठीक है, तो ए ऑप्शन सही है। अगला देखें अंत से चौदहवां पद क्या होगा, जब भी अंत से पूछे ना इंटरचेंज कर लो, रूट वाई और प्लस रूट एक्स ये कर लो, बस अब फॉर्मूला लगा दो टी आर प्लस वन का। सेवनटीन सी कितना पूछा है, सेवनटीन सी आपका पूछा है अंत से, ठीक है, चौदहवां पद क्या होगा, तो सेवनटीन सी आर तो फोर्टीन और x की पावर, x की पावर, x की पावर होगा आपका रूट एक्स की पावर, रूट वाई, सॉरी यहाँ होगा रूट वाई, तो रूट वाई की पावर आपका हो जाएगा सेवनटीन से फोर्टीन गया आपका थ्री, थ्री बाई टू, ठीक है, थ्री बाई टू, और ये हो जाएगा आपका यहाँ पे वन बाई टू और यहाँ आपका हो जाएगा रूट एक्स, रूट एक्स अगर अंत से पूछा है आपका रूट एक्स और इसकी पावर फोर्टीन, फोर्टीन रूट एक्स की पावर फोर्टीन आपका हो जाएगा। तो अगर देखो ऐसा कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा, जैसे आपका सेवनटीन सी फोर है तो फोर्टीन को पहले आप लिखोगे यहाँ पे, यहाँ लिखोगे टी थर्टीन प्लस वन, तो यहाँ थर्टीन हो जाएगा क्योंकि फोर्टीन पे पूछा थर्टीन हो जाएगा, और यहाँ हो जाएगा आपका थर्टीन, आपका ये हो जाएगा thirteen by two, thirteen by two, thirteen होगा तो ये होगा सेवनटीन माइनस थर्टीन, तो ये हो जाएगा आपका फोर्टीन, फोर्टीन, और ये फोर्टीन हो जाएगा और ये आपका बनेगा क्योंकि सेवनटीन में से थर्टीन गया तो सेवनटीन में से थर्टीन गया ये आपका थ्री, ठीक है, सेवनटीन में से थर्टीन गया तो थोड़ा सा यहाँ मिसप्रिंट हो रहा है फोर, और यहाँ आपका हो जाएगा थर्टीन, ये होगा। अब देखो इसे सॉल्व करोगे तो सेवनटीन सी थर्टीन, सेवनटीन से थर्टीन गया तो यहाँ फोर भी लिख सकते हो, और यहाँ y है तो y की पावर वन बाई टू, यहाँ पे आप टू भी लिख सकते हो, ठीक है, y है पहले नेगेटिव है, इवन नंबर है, और रूट एक्स की पावर ये आपका x की पावर थर्टीन बाई टू हो जाएगा, ये वाला केस हो गया, तो आपका बी ऑप्शन सही है। अगला देखें, बाई एच के समांतर है तो समीकरण क्या होगा, तो x वाली वैल्यू होती है तो x बराबर चार, तो x minus four is equal to zero, तो ए ऑप्शन हो गया। अगला देखें, नाभि क्या होगी, फोकई क्या होगी, तो पहले नाइन एक्स की पावर टू वन फोर्टी फोर और सिक्सटीन वाई की power two one forty four is equal to one, nine से ये कैंसिल करेंगे तो एक्स स्क्वायर वाई सिक्सटीन और y square upon nine is equal to one. तो आपको क्या करना है, आपको पहले ई निकालना है, सोलह और नौ हो गया पच्चीस, पच्चीस बटे सोलह, तो ये हो गया फाइव बाई फोर, और आपको चाहिए फोकई, फोकई निकालने के लिए आपको प्लस माइनस ए फोर और आपका ये निकला फाइव बाई फोर, तो ये फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, तो प्लस माइनस फाइव कॉमा जीरो, तो आपका बी ऑप्शन सही है। अगला देखें, जेड एच के समांतर समतल का समीकरण क्या होता है, equation of the plane parallel to the Z axis, आपको याद करके जाना है। अगला देखें, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा। तो समांतर चतुर्भुज का जब क्षेत्रफल आप निकालेंगे तो आपको क्या करना है, ए क्रॉस बी निकालना है, आई जे के और वन माइनस थ्री टू और माइनस वन टू और जीरो। अगर देखो हम निकालेंगे आई और आई के साथ हम पहले निकालेंगे जीरो और माइनस का फोर और जे, जे के साथ हम लिखेंगे जीरो और प्लस का टू और प्लस का के और ये हो जाएगा टू और माइनस का थ्री, तो ये हो जाएगा माइनस का फोर आई माइनस का टू जे और प्लस का माइन ये हो जाएगा माइनस का के। अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे सोलह सोलह और ये हो जाएगा आपका इक्कीस और इक्कीस रूट इक्कीस, रूट इक्कीस ये हो जाएगा आपका सोलह और ये चार और प्लस वन ये हो जाएगा रूट ट्वेंटी वन। और आपसे पूछा डायगोनल, डायगोनल पूछा है, साइड होती तो अलग चीज़ है, डायगोनल पूछा है तो क्षेत्रफल इसका root twenty one by two नहीं है तो आपका नन आंसर होगा। अगला देखें सोलह और ये, अब देखें सोलह ये दे रखा है तो आपका होगा ये वैल्यू जीएम निकालना है तो जीएम होगा सोलह और चौबीस और आपका सत्ताईस और बत्तीस और इसकी पावर एक बटे चार। सोलह को लिख सकते हैं दो की पावर चार, इसको लिख सकते हैं दो की पावर तीन, आठ हो गया और थ्री, और इसको लिख सकते हैं थ्री की पावर थ्री और इसको लिख सकते हैं दो की पावर पाँच और एक बटे चार, जितने नंबर है वो। अब दो की पावर चार, दो की पावर पाँच, पाँच और तीन आठ, आठ और चार बारह हो गया और तीन की पावर चार हो गया और एक बटे चार हो गया, ये हो गया दो की पावर तीन और ये तीन हो गया, आठ इंटू तीन ये आपका चौबीस हो गया, जो आपका बी ऑप्शन है। ठीक है, अगला देखें, अगला देखें दो पासों को एक साथ फेंकने पर बारह कितने बार आता है, बारह एक ही बार आता है, अगर सम करें तो एक बटे छत्तीस, जो आपको याद रखना है। ठीक है, अब देखें वन माइनस कॉस एक्स कुछ नहीं करना, इसका वर्क करना है चार, इसका वर्क करना है सिक्सटी फोर और इसका वर्क करना है तो चार बटे साठ और इसको कैंसिल करेंगे तो वन बाई फिफ्टीन, आपको याद रखना है। अगला देखिए sine inverse tan inverse x. अब आपको क्या करना है, सबसे पहले देखो टेन इनवर्स एक्स को आपको अल्फा लेना है और tan alpha is equal to x upon one हो गया। आपने एक ट्रायंगल बनाया एक्स वन और root one plus x square हो गया। ठीक है, यहाँ अल्फा हो गया। अब आपको साइन अल्फा की वैल्यू चाहिए, y is equal to sine alpha. Sine alpha क्या होगा, y is equal to sine alpha होगा x upon root one plus x square, ये होगा। अब आप क्या करेंगे, देखो ये तो टेन तो आपने निकाल लिया एक्स अपॉन वन, अब डी बाई डी एक्स इसका करेंगे, डी बाई डी एक्स अगर आप इसका करेंगे तो आपका ये बनेगा d by d x, d by d x ठीक है, ये हो जाएगा वन प्लस एक्स की पावर टू और रूट वन प्लस एक्स की पावर टू, एक्स का वन, फिर एक्स, फिर two root one plus x की पावर टू और ये हो गया टू एक्स, टू से टू खत्म। अब आप एलसीएम लेंगे तो वन प्लस एक्स की पावर टू माइनस एक्स की पावर टू, नीचे हो जाएगा वन प्लस एक्स की पावर थ्री बाई टू, ये कैंसिल हो गया तो one upon one plus x की पावर थ्री ये आ गया। अगला देखें, दो धनात्मक संख्याओं का योग बारह है तो x plus y is equal to बारह और उनका गुणनफल न्यूनतम है तो मिनिमम, मिनिमम एक्स वाई, तो आप क्या करेंगे यहाँ पर वैल्यू डालेंगे मिनिमम में, एक्स हो गया और ये ट्वेल्व माइनस एक्स हो गया, तो ये ट्वेल्व एक्स और एक्स की पावर टू। जब आप इसका डी बाई डी एक्स करेंगे, जब आप इसका डी बाई डी एक्स करेंगे ट्वेल्व एक्स माइनस एक्स की पावर टू, तो d minimum, d minimum d x, तो ट्वेल्व माइनस टू एक्स, इसको जीरो के इक्वल रखें, d minimum d x is equal to zero, तो ट्वेल्व बराबर आपका टू एक्स, तो एक्स बराबर सिक्स, एक्स बराबर सिक्स अगर यहाँ डालेंगे तो वाई बराबर सिक्स। अगला देखें, कॉट ई की पावर एक्स, सिंपल ई की पावर एक्स को टी लें, ई की पावर एक्स को टी लें, ई की पावर एक्स और डी एक्स बराबर डी टी, डी एक्स बराबर डी टी अपॉन ई की पावर एक्स, ठीक है। अब यहाँ देखें ई की पावर एक्स और ये हो गया कॉट ई की पावर एक्स और डी टी अपॉन ई की पावर एक्स, ये कैंसिल हो गया। कॉट का क्या होता है, कॉट ई की पावर एक्स, आपने ई की पावर एक्स को टी लिया था तो यहाँ पे आपका आ गया टी। कॉट टी क्या होता है, log sine t, log sine t plus c, c t की वैल्यू डाल दें, टी की वैल्यू डाल दें, ई की पावर एक्स प्लस सी, तो आपका सी ऑप्शन सही है। अगला देखें nineteen, four plus nine x square, तो पहले सबसे पहले नाइन कॉमन ले लें, नाइन कॉमन ले लें, तो one upon four upon nine plus x की पावर टू और ये आपका डी एक्स, तो one upon nine, one upon nine और ये हो जाएगा आपका वन अपॉन ए, ए कितना है आपका टू अपॉन थ्री और ये हो गया tan inverse x upon two upon three, ठीक है, प्लस सी, ये देखो थ्री कैंसिल हो गया तो ये हो गया वन बाई सिक्स और टेन इनवर्स हो गया three x by two plus c, तो आपका सी ऑप्शन सही है। अगला देखें, अगला देखें, इसका इंटीग्रेशन फैक्टर निकालना है तो ये देखो p बराबर दे रखा है two x upon one minus x की पावर टू, तो I F निकालें, I F निकालें ई की पावर p, p कितना है आपका two x upon one minus x की पावर टू डी एक्स, इसको आप पुट करेंगे, इसको आप पुट करेंगे तो ये हो जाएगा ई की पावर टू एक्स और टी और डी टी अपॉन माइनस का टू एक्स, ये कैंसिल हो गया, ई की पावर वन अपॉन टी और डी टी, तो ये हो गया लॉग टी, और लॉग टी क्या होता है वन अपॉन टी, और वन अपॉन टी वैल्यू डालेंगे वन माइनस एक्स की पावर टू, तो आपका बी ऑप्शन सही है। अगला देखें sine theta cos theta root two है, तो सिंपल है, थीटा की जगह आप फोर्टी फाइव डाल दें, फोर्टी फाइव डालेंगे तो आपका रूट टू आ जाएगा। आप देख लें वन बाई रूट टू और वन बाई रूट टू, तो ये हो जाएगा टू बाई रूट टू, ये कैंसिल हो गया आपका रूट टू, तो फोर्टी फाइव डालने पे आपका आंसर सीधा आ रहा है, फोर्टी फाइव डालने पे आपका आंसर सीधा आ रहा है। अगला देखें, अगला देखें, वृत्त का क्षेत्रफल, तो A is equal to, A is equal to pi R square, ठीक है, तो D A upon D R, pi two R, तो पाई और टू आर की वैल्यू है फाइव, तो ये हो जाएगा टेन पाई, तो आपका सी ऑप्शन सही है। अगला देखें तेईस, ये कंडीशन आपको पता है, ये ऑड फंक्शन होता है, ऑड फंक्शन होता है तो इसका आंसर जीरो होगा ए और माइनस ए पे। अगला देखें, इसमें क्या करेंगे आप, ए से मल्टीप्लाई करेंगे, ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए से डिवाइड देंगे, तो ये हो जाएगा one A cube A B C, फिर आप बी से करेंगे तो वन बी क्यू और ए बी सी, फिर वन सी क्यू और ए बी सी, ठीक है। अब ए बी सी कॉमन लेंगे आप, ए बी सी आप कॉमन लेंगे, ए बी सी कॉमन लेंगे तो one A cube A B C, तो वन वन बी क्यू और वन, वन सी क्यू और वन, तो ये कैंसिल हो जाएगा। जब सी वन और सी थ्री एक दूसरे के इक्वल हैं तो आंसर आपका जीरो होगा। अगला देखें, ए कोटि है तो एडजॉइंट एडजॉइंट ए क्या होगा, तो याद रखें अगर इसको आपसे पूछता है तो ये होता है एडजॉइंट, कितना, थ्री रो थ्री कॉलम, तो थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर, तो ये हो गया आपका तीन में से गया दो चार, तो आपका सी ऑप्शन है। ओके।